स्वागत है दोस्तों आपका कंफ्यूजन 9.2.11 में। दोस्तों जैसा कि मैंने बताया था कि Bihar public subordinate service commission यानी कि बीपीएसएससी आयोग के द्वारा ऑफिशियल नोटिस अभी तक बिहार दरोगा मेंस का जो एग्ज़ाम स्थगित किया गया है उसके द्वारा अभी तक ऑफिशियल नोटिस आधिकारिक तौर पर अपलोड की गई नहीं है ऑफिशियल वेबसाइट पे, और ना ही आधिकारिक तौर पर आधिकारिक नोटिस पेपर में छपवाई गई है। बस एक पेपर वाले ने अध्यक्ष की तरफ से बता दिया है कि स्थगित कर दी गई है और बस उतना ही जानकारी है। तो जब अगर अध्यक्ष को ये बात पता है कि रद्द कर दी गई है, स्थगित कर दी गई है, तो स्वाभाविक है वो एक अधिकारी हैं तो कुछ भी स्टेटमेंट दे, देंगे तो आधिकारिक तौर पर देंगे। लेकिन हमें ना ही उनका कोई इंटरव्यू मिला, ना ही वो सामने आके खुद से बोलें, ये बस पेपर के तरफ से कहा जा रहा है। और बहुत सारे छात्र लोग कंफ्यूज कर गए थे। आज मैंने टाइम दिया था कि आज अगर तीन अक्टूबर को शाम छः बजे तक नहीं आता है तो इससे रिगार्डिंग मैं एक पूरा वीडियो बनाऊंगा, अपलोड करूंगा। और बहुत सारे छात्र जो कमेंट कर रहे हैं उन जिन उनका जो डाउट है वो भी सब मैं एक एक करके क्लियर करूंगा। आज कुछ न्यूज़ जो है हमारे पास वो आप लोग को देने का कोशिश करूंगा और बताऊंगा कि आगे की रणनीति क्या होनी चाहिए ताकि आप लोग ज़्यादा जो मानसिक प्रताड़ना आप लोग को हो रही है वो थोड़ा कम हो सके, क्योंकि पूरा कम करना हमारे बस की भी बात नहीं है, ये सरकार की बस की बात है, लेकिन वो कम करना चाहती नहीं है। तो यहाँ पे आज देख लीजिए तीन अक्टूबर है और डेट हो रहा है सात बज के ग्यारह पी एम पे मैं ये वीडियो बना रहा हूँ और यहाँ पे अभी तक आधिकारिक तौर पे अपलोड नहीं की गई है। आज का भी दिन गुजर गया है। अब आप लोग से मेरा एक सवाल है कि आप ये बताइए कि आप पेपर में दिए गई सूचना, वो भी आधिकारिक तौर पे नहीं कि आधिकारिक तौर पे आधिकारिक व्यक्ति ने आधिकारिक नोटिस पेपर में जारी किया है, बल्कि एक रिपोर्टर ने अपना छाप दिया है कि अध्यक्ष की तरफ से हम बता रहे हैं कि स्थगित कर दिया गया है, उस पर ज़्यादा भरोसा कीजिएगा या फिर आधिकारिक नोटिस पे आप भरोसा कीजिएगा। तो अगर आप आधिकारिक नोटिस पे भरोसा कीजिएगा तो आधिकारिक नोटिस तो आया नहीं है, तो जब आया नहीं है तो आप मान कर चलिए कि जो एडमिट कार्ड आप लोग को डाउनलोड हुआ है वो ग्यारह अक्टूबर को एग्जाम लेगा, जब तक कि आधिकारिक नोटिस आता नहीं है तब तक। तो अगर आप लोग छोड़ दिए होंगे पढ़ाई लिखाई तो आप लोग पढ़ाई जरूर कीजिए, क्योंकि तीन दिन तक पेपर में आया है एक अक्टूबर को और अब तक नहीं आया, तो एक बार इस नोटिस को भी खोल के देख सकते हैं। हम देखते हैं एडमिट कार्ड वाले में कुछ अपडेट किया है क्या डाउनलोड करने से पहले, यहाँ पे शो कर रहा है क्या एक्सटेंड कर दिया है या फिर नहीं कर दिया है। यहाँ पे भी दिखाना चाहिए था, तो यहाँ पे आपका डाउनलोड मेंस एडमिट कार्ड, यहाँ पे कोई, यहाँ पे भी कुछ नहीं होता। बहुत सारे वेबसाइट में क्या होता है कि जब आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कीजिएगा तो वहाँ पे, यहाँ पे एक फ्लैश में चलते रहेगा कि योर एग्ज़ाम वाज एक्सटेंडेड और आपका एग्ज़ाम डेट एक्सटेंड कर दिया गया है, तो डाउनलोड का या लिंक डीएक्टिवेट कर देता है और यहाँ पे नोटिस देके यहाँ पे आप लोग को एक एक्सटेंड कर देता है। तो यहाँ पे कोई postponement of Bihar daroga mains exam का कोई भी यहाँ पे फ्लैश नोटिस नहीं आ रहा। तो एक बात तो तय हो गई है कि आधिकारिक तौर पे अभी तक कोई नोटिस नहीं आई है। अब आइए बात करते हैं कि कुछ आ, कुछ व्यक्ति गए थे, उन्हें भी बस ये कहा गया है कि आधिकारिक तौर पे कुछ नहीं कहा जा रहा, बस बाहर से ही कह दिया जा रहा है कि हाँ रद्द हो जाएगा, नोटिस आ जाएगा, आप लोग निश्चिंत रहिए, जाइए आइए। लेकिन आधिकारिक तौर पे जब हम बोल रहे हैं कि जब इतना थोड़ा सा काम है तो आप इसे आधिकारिक नोटिस के तौर पे आप आ, क्यों नहीं वेबसाइट पे अपलोड कर दे रहे हैं, या फिर आधिकारिक नोटिस निकाल के पेपर में ही डाल दीजिए। क्या दिक्कत हो रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। इतना दिन, तीन दिन नहीं लगता था दोस्तों। अब देख लेते हैं कि क्या आप लोग का राय है वो भी बताइए। अब देखते हैं कि इससे पहले जो मैंने कल वीडियो अपलोड किया था उसमें बहुत सारे लोगों का कमेंट आ रहा है, बहुत सारे छात्र जो है उनके कमेंट से ऐसा लग रहा है कि मानसिक दबाव में है। तो चलिए एक बार टोटल उनका देख लेते हैं कमेंट और उसका कुछ जवाब होगा वो मैं देने का कोशिश करूंगा आप लोगों को। चलिए, मैंने जो कल जो वीडियो अपलोड किया था उसका मैं सवाल जवाब कर लेता हूं, और उससे पहले एक बात और बोल दे रहा हूं कि दोस्तों अब आप बताइए कि अगर आधिकारिक नोटिस नहीं आई है तो क्या आप आ, पेपर के नोटिस पे भरोसा करते हैं? ये जवाब आप हमारे इस वीडियो का कमेंट बॉक्स में करके ज़रूर दीजिएगा कि आपका राय क्या है। और मैं तो यही कह रहा हूँ, मैंने यहाँ पे एक प्रिंट कर दिया था और इसमें साफ-साफ कहा हुआ हूँ कि दोस्तों आप लोगों से मेरी एक गुजारिश है कि जब तक कोई ऑफिशियल तरीके से सूचना प्रकाशित नहीं हो जाती, चाहे वो न्यूज़पेपर में या फिर वेबसाइट पे, तब तक आप किसी भी न्यूज़ पे भरोसा ना करें और मान कर चले कि 11 अक्टूबर को ही एग्ज़ाम होगा। और यहाँ पे बोले थे कि बीपीएसएससी आयोग द्वारा इसके संबंध में क्लैरिफिकेशन जल्द आने की संभावना है। आज के बारे में मैंने बोला था कि शाम छः बजे तक आ सकता है, जो कि अभी तक नहीं आया है दोस्तों। और आयोग का भी रवैया बहुत ही ढुलमुल है, बहुत ही ख़राब है छात्रों के प्रति। यही वजह है कि आयोग पे बहुत छात्रों का बहुत ही कम भरोसा रह चुका है और हम देखते हैं कि हर एग्ज़ाम के बाद आयोग के खिलाफ हमेशा छात्रों ने प्रदर्शन किया है। तो चलिए यहाँ पे देख लेते हैं, एक सौरभ सृष्टि है, ये बोल रहे हैं अगर पेपर गलत हुई तो कभी भी हिंदुस्तान पेपर नहीं पढ़ेंगे। तो यहाँ पे हिंदुस्तान और दैनिक जागरण वगैरह ने एक बस न्यूज़ के रूप में छाप दिया और कोई आधिकारिक नोटिस के रूप में प्रिंट नहीं हुआ था।
तो सही बात है, आज पेपर पढ़ें या चाहे नहीं पढ़ें, बहुत सारा फॉल्स न्यूज़ भी आ रही हैं। बाद में पता चलता है कि फेक न्यूज़ हो गया। बहुत सारे तो ऐसा प्रिंट मीडिया हो गया है कि न्यूज़ देते हैं, अगला ही दिन पता चलता है कि फेक न्यूज़ है और डिलीट भी कर देते हैं और कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेते हैं। यहाँ पे भी यही होगा दोस्त, सूत्रों के द्वारा पता चली है कि अध्यक्ष ने कहा है कि एग्ज़ाम डेट कैंसिल हो गई है। अगर मान लीजिए कैंसिल नहीं होती है तो वो उनका कोई न्यूज़पेपर का कुछ जा नहीं रहा है, लेकिन नुकसान आपका होगा। मान लीजिए कि अगर एक परसेंट भी संभावना है कि एग्ज़ाम ग्यारह अक्टूबर को हो सकती है तो आप लोग अपना पढ़ाई छोड़े नहीं। और यहाँ पे एन के गौतम ने बोला नहीं सर, हर बार ऐसा ही हुआ है कि पोस्टपोन्ड का डेट कुछ देर कुछ देर बाद ही आता है नोटिस साइट पर, एग्ज़ाम कैंसिल है, श्योर रहे आप भी। यहाँ पे नो श्योर रहे हम भी, वो ठीक है, नोटिस आया है। मान लीजिए कि अगर आठ तारीख को नोटिस आता है, ऑफिशियल नोटिस, तो क्या आठ तारीख तक जो छात्रों का मानसिक प्रताड़ना हो रही है, क्या वो अहमियत नहीं रखती है आयोग को? क्या किसी को छात्रों का जो मानसिक प्रताड़ना है उसकी कोई अहमियत नहीं है? आप सभी जानते हैं कि ऐसे सिचुएशन में पढ़ाई जो होता है वो ज़रूर है कि डिस्टर्ब होता है, और इतना देर नहीं लगाता था, तीन दिन तक तो नहीं लगाता था। हाँ, ये बात था कि पेपर में नोटिस आ गई रात को ग्यारह बजे बारह बजे, और अगला दिन फिर शाम तक होते होते ऑफिशियल नोटिस जारी कर दिया जाता था वेबसाइट पे। इंजीनियर राजू बोल रहे हैं पेपर में जो छपा है किस सोर्स से लेकर छपा है, इस बात की जानकारी इकट्ठा किया जाए। ये पेपर वाले कोई जानकारी नहीं देते हैं, बस अज्ञात सूत्र हैं, बोल दिए कि अध्यक्ष की तरफ अध्यक्ष ने ये कहा है। अब उन्हें कहा भी है कि नहीं भी कहा है, किसी को कोई पता नहीं, और पेपर वाले भी आपको बताएंगे नहीं। यहाँ पे चंद्रा सिन्हा कह रहे हैं कि आज ऑफिस बंद था, कल संडे है, मंडे को ही कंफर्म हो, हो जाएगा कुछ भी। तो हम इनको बोल दें ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर बंद रहता तो आपने देखा है कि रात में भी नोटिस आई है बीपीएसएससी के आयोग के बाद वेबसाइट पे, तो ऐसा कुछ नहीं है। सैटरडे को अगर है बंद भी है तो वो आपका जो डाटा एंट्री वाले रहते हैं उन वो नोटिस अपलोड कर सकते हैं। अगर आयोग की तरफ से प्रिंट मीडिया उनके सूचना विभाग में आ जाती है आयोग के, तो वो डाटा एंट्री अपना वो उसे अपलोड करने में उसे पाँच मिनट लगती है। अगर आधिकारिक चिट्ठी निकल चुकी है, आधिकारिक नोटिस आ चुकी है, तो उसे वेबसाइट पे अपलोड करने में केवल पाँच मिनट लगती है। तो ये एक अक्टूबर को भी हो सकती थी, दो अक्टूबर को भी हो सकती थी और तीन अक्टूबर को भी ये काम हो सकती है। तो इसमें कुछ ऐसा नहीं है, ढुलमुल रवैया है आयोग का। और यहाँ पे अभिषेक झा बोल रहे हैं इस न्यूज़ में बीपीएसएससी चेयरमैन का नाम कोटेड किया है पेपर वालों ने, ऐसे में गलत कैसे छाप सकता है।
तो देखिए कोटेड किया है पेपर में, तो जब चेयरमैन का नाम कोटेड किया है पेपर में तो चेयरमैन अगर हैं तो स्वाभाविक है कि वो आधिकारिक तौर पे बोल रहे होंगे, यानी कि आधिकारिक तौर पे चिट्ठी निकली होगी, नोटिस निकली होगी, तभी वो बोल रहे होंगे, या फिर उनको मन में आया कि नहीं कैंसिल हो गया है तो कैंसिल कर दिए हैं, चिट्ठी हम निकाले नहीं, तो क्या आप ही भरोसा कीजिएगा? ठीक है, अगर बीपीएससी चेयरमैन आपके सामने आके बोल रहे हैं कि ठीक है स्थगित हो गई है, आप मान लीजिएगा अगर आधिकारिक नोटिस नहीं आती है तो आप हमें कमेंट कीजिए, अभिषेक झा जरूर कमेंट करके बताइए कि अगर चेयरमैन आपके घर आके आपको बोल रहे हैं कि एग्जाम 11 अक्टूबर को स्थगित कर दी गई है और 11 अक्टूबर तक आपको ऑफिशियल नोटिस चिट्ठी जारी नहीं की है आधिकारिक तौर पे, तो क्या आप चेयरमैन की बात को मानेंगे या नहीं? आप लोग भी कोई भी छात्र हैं ये कमेंट करके जरूर बताएं कि क्या आप इस केस में मानेंगे। चंदन कुमार आप सही कह रहे हैं, आ, सही क्या है, मैं बस इतना बोल रहा हूँ कि छात्रों का नुकसान नहीं होना चाहिए, आप लोग पढ़ाई करें। ये समय आयोग ने ऐसा कर दिया है कि छात्र अब कैंसिल हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, इसका कोई जिम्मेदारी किसी पे भी नहीं पड़ने वाली है। आयोग भी बोलेगा हमने तो आधिकारिक चिट्ठी निकाली नहीं, तो छात्र कैसे मान गए कि कैंसिल कर दी है। ग्यारह अक्टूबर को अगर एग्जाम ले लेता है तो छात्रों के पास कोई बहाना नहीं बनेगा, कोर्ट में केस नहीं कर सकते हैं कि आयोग ने हमारे साथ धोखेबाजी की है। पेपर पे केस करेंगे तो पेपर बोल देगा कि इसकी जिम्मेदारी हम नहीं लेते हैं, हमने साफ साफ पेपर में अपना कंडीशन लिख दिया है कि भाई कोई भी ऐसी जानकारी जो पब्लिश हुई है उसकी जिम्मेवार हम नहीं होते हैं। तो स्वाभाविक है कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी लेगा नहीं, तो आप केस किसके थ्रू किसके पास कीजिएगा। अगर 11 अक्टूबर को एग्जाम नहीं होता है, होता है, इसमें कोई नहीं फंसने वाला है, फंसिएगा तो केवल छात्र फंसेंगे। तो छात्र जब तक आधिकारिक नोटिस नहीं आता है तब तक आप मान कर चलिए कि 11 अक्टूबर को एग्जाम होगा। यहाँ अमृता राय बोल रहे हैं take action against Dainik Jagran, कोई एक्शन वगैरह नहीं होता है, बस आप लोग अपने तरीके से अपने स्तर से हर संभव प्लेटफॉर्म पे आवाज़ उठाइए और इसको क्लैरिफिकेशन करने के लिए मजबूर कीजिए आयोग को, ताकि आयोग मजबूर होकर क्लैरिफिकेशन दे, नोटिस दे। अगर कैंसिल नहीं हुआ है तो उसका भी नोटिस दे, कैंसिल हुआ है तो उसका भी नोटिस दे, ऑफिशियल तरीके से दे। केवल बयानबाजी तरीके से करके कोई भी चीज़ ऑफिशियल नहीं हो जाती है। और यहाँ पे चंदन कुमार यहाँ पे कुछ भाषा का जो इस्तेमाल किया है इसे मैं नहीं पढ़ रहा हूँ। सानू राय बोले हैं if commission does not publish mains exam date we are going to launch a Twitter trend. जरूर कीजिए, आप लोग को कोई भी अगर ऐसे आधिकारिक हैं जिनका ट्विटर अकाउंट है तो उनको भी जरूर आप लोग टैग कीजिए, हर विभाग को टैग कीजिए और देखिए कि क्या होता है। यहाँ पे रवि रंजन कुमार बोल रहे हैं ग्यारह अक्टूबर को ही एग्जाम होगा सर, तो ठीक है, ग्यारह जब तक ऑफिशियल नोटिस नहीं आया है मैं भी मान के चल रहा हूँ कि ग्यारह अक्टूबर को एग्जाम होगा। और पटना के जो हमारे रहमान सर हैं वो भी कह चुके हैं कि उन्हें भी अपने स्तर से उन्होंने भी पता किया था, वो भी बोल रहे हैं कि ग्यारह अक्टूबर को ही एग्जाम होगी।
हीरा लाल बोल रहे हैं एग्जाम 100 परसेंट ग्यारह अक्टूबर को होगा, अभी तक कोई आयोग के द्वारा क्लैरिफिकेशन नहीं आया है, तो मानकर चलिए ग्यारह अक्टूबर को ही एग्जाम होगा। अगर कैंसिल होता है तो आप लोग भी बताइए, आप लोग क्या चाहते थे कि कैंसिल हो जाए या नहीं हो। बहुत कन्फ्यूज़न है और इस कन्फ्यूज़न में आप लोग अपनी मानसिक जो दबाव है उसे बस एक ही तरीके से दूर कर सकते हैं कि आप ये मान कर चलें कि 11 अक्टूबर को ही एग्ज़ाम होगा। और यहाँ पे चंदन सिंह बोल रहे हैं, मैंने जहाँ एग्ज़ाम सेंटर मेरा पड़ा था वहाँ कांटेक्ट किया तो उन लोगों ने उन लोगों ने भी बताया कि यहाँ पर तो अभी इलेक्शन की तैयारी चल रही है और एग्ज़ाम तो कैंसिल कर दिया गया है। अगर एग्ज़ाम कैंसिल कर दिया गया है तो अब हम सभी जानते हैं कि यूपीएससी का एग्ज़ाम कल होने वाला है और आईबीपीएस का तो ऑनलाइन एग्ज़ाम होता है वो भी होने वाला है, तो बहुत सारे एग्ज़ाम होने वाले हैं, तो कुछ सेंटर में हो सकता है या उसका सेंटर फिर बदल सकता है, वो आपको फिर नोटिस मिल जाएगी। क्योंकि ये कोई आधिकारिक व्यक्ति नहीं है कि ये बदल कैंसिल हो गया है या फिर जो हो गया। आधिकारिक व्यक्ति आधिकारिक तरीके से कहते हैं तभी वो सच होता है, वरना ऐसे कोई उनके बात का कोई वैल्यू नहीं हो पाता है। कोई भी भाई लोग जाए ऑफिस और पता कीजिए, ये सही रहेगा। हाँ, कुछ लोग गए थे ऑफिस, लेकिन मैंने बताया कि उनका रवैया ऐसा रहता है कि दूर से ही भगा देते हैं, बोल देते हैं। छात्र कुछ गए थे, वो बोले कि हम सर पता करने आए हैं कि कैंसिल हुआ है कि नहीं हुआ है, तो वो बस बोल देते हैं हाँ हाँ जाओ कैंसिल हो गया, कोई दिक्कत नहीं है, जाओ जाओ तुम लोग। तो उन लोगों ने भी यही बोला कि सर जब कैंसिल हो गया तो ऑफिशियल नोटिस पे क्यों नहीं अपलोड हो रहा, तो वो लोग हाँ हो जाएगा हो जाएगा। तो ये टालने वाली रवैया, हो जाएगा, अगर नहीं हुआ तो फिर कोई जवाब नहीं है। तो इस तरह से चल रहा है। और हम लोग को बस एक ही चीज़ है कि वेबसाइट पे अगर नहीं होता तो हम लोग मान के चले ग्यारह अक्टूबर को है। और हम एक बार और फिर बोल रहे हैं कि अगर 10 अक्टूबर तक नोटिस नहीं आती है कैंसिल का, तो आप लोग 11 अक्टूबर को जरूर सेंटर पे जाएं, क्योंकि होम सेंटर दिया है सबका, तो होम सेंटर पे एक बार देख लें, जाए, नहीं तो फिर बाद में कुछ भी होगा तो फिर पछताने के अलावा और कोई मौका आपको नहीं मिलेगा। और यहाँ पे फिर चंद्रा सिंह बोल रहे आई थिंक आज नोटिस आएगा, जो कि नहीं आया है, तो नोटिस तो नहीं आ पाया। मुझे भी उम्मीद था कि आज कुछ क्लैरिफिकेशन देगा, क्योंकि बहुत सारे यूट्यूब चैनल पे, बहुत सारे न्यूज़ पे भी कुछ, जो यूट्यूब न्यूज़ चैनल है उस पर भी आया था, लेकिन ऐसा कोई भी चीज़ नहीं हो पाया। और बट 29 नवंबर को BSSC inter level mains exam की ऑफिशियल नोटिस है। यही यही इसका भी वीडियो मैंने बनाया है कि ये कैसी सरकार है और कैसे इसके अधिकारी हैं, कि ये भी समझ में नहीं आ रहा है कि बिहार एसएससी इंटर लेवल जो 2014 का है उसमें भी बहुत सारे छात्र का सिलेक्शन हुआ है मेंस में, जिन और, और वो छात्र का सिलेक्शन Bihar daroga मेंस में भी, पीटी में भी हुआ है। तो ये दोनों छात्र का सिलेक्शन हो चुका है, अब एक ही दिन में दोनों एग्जाम कैसे देंगे?
क्या इन्हें ये समझ में नहीं आ रहा था कि बिहार एसएससी इंटर लेवल का जो मेंस एग्जाम है वो 29 नवंबर को पहले ही निकाल चुका है, तो फिर बिहार दरोगा मेंस का एग्जाम फिर 29 नवंबर को करवाने का क्या तुक था? क्या दोनों में सामंजस्य नहीं है? ये साफ साफ बोल रहा हूं कि ये छात्रों को बस पागल बनाने का एक तरीका है, उन्हें मेंटल इतना प्रताड़ित कर दे कि उनके पास कोई ऑप्शन न रहे, न घर के रहे न घाट के रहे। ऐसे में छात्र कहाँ जाएंगे? दोनों में से उनका दो, दो, दो उनका निकला हुआ था, दो एग्जाम पीटी, बस दोनों में से अगर किसी में भी एक लग जाता तो उनका करियर बन जाता। लेकिन अब दोनों में से उनके पास केवल एक ही ऑप्शन बचेगा। अगर 29 तारीख को दोनों एग्जाम हो जाता है तो उनके पास केवल एक ही ऑप्शन बचेगा, कोई एक ही एग्जाम दे पाएंगे। और ऐसे अगर अलग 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 डेट में रहता तो वो उन्हें दो चांस मिलता, दोनों में से किसी में भी एक सिलेक्शन था तो उनका फाइनल सिलेक्शन था। अगर आज यानी सैटरडे तक ऑफिशियल वेबसाइट पर ये न्यूज़ आती है तब तो ठीक है, अन्यथा आप लोग अपनी एकदम सही बात बोल रहे हैं, अन्यथा हम लोग तैयारी, आप लोग तैयारी सब लोग रखें, जारी रखें। मान कर चले कि 11 अक्टूबर को होगा। फेक न्यूज़ नहीं है सर, क्योंकि आयोग के चेयरमैन के नाम लिया है और सभी पेपर में आ जाए। ये सफ़ीर अहमद बोल रहे हैं सर, वही तो मैं बोल रहा हूँ कि चेयरमैन जब बोल रहे हैं तो ऑफिशियल तरीके से क्यों नहीं बोल रहे हैं? ऑफिशियल, ऑफिशियल तरीके से सामने आए, नोटिस डालें, पेपर में नोटिस डाल के छपवाएं। यह अलग बात है कि अगर पेपर में आधिकारिक तौर पे नोटिस छपती है तो वो पेपर वाले को पैसा देना पड़ता है, और ऐसे अज्ञात सूत्रों के द्वारा चेयरमैन ने कहा है, ऐसे कहा है, छाप देने से आयोग को पैसा नहीं लगता है। सर अभी लोगों को बोलो कि ट्विटर पे एक साथ ट्रेंड करें, छात्र अपने तरीके से प्रयास कर रहे हैं फेसबुक पे, ट्विटर पे और यूट्यूब पे, लेकिन आयोग के पास अगर ये आयोग को भी ये चीज़ पता है कि छात्र परेशान हो रहे हैं, लेकिन फिर भी वो क्लैरिफिकेशन क्यों नहीं दे रहे हैं, मुझे भी ये बात समझ से बाहर है। और रंजन राजू बोल रहे हैं आप लोग सभी को परेशान कर दिए हो, मैं परेशान नहीं कर रहा हूँ, मैं उनका परेशानी दूर कर रहा हूँ। रंजन राजू जी, बहुत सारे छात्र परेशान हो चुके हैं, ये बात आप भी जान रहे हैं। मैं बस इतना बोल रहा हूँ कि आप लोग किसी भी अफवाह पे ध्यान ना दें, ऑफिशियल नोटिस जब तक नहीं आती है तब तक आप लोग लेकर चलें कि 11 अक्टूबर को एग्जाम होगी। तो इसमें आप बताइए कि मैं छात्रों को परेशान कर रहा हूँ या फिर उनका परेशानी दूर कर रहा हूँ। तो चलिए, बहुत सारा कमेंट है, अब जितना कमेंट था मेन मेन आपको क्वेश्चन पता चल गया होगा कि आज डेट था और आज भी कोई क्लैरिफिकेशन नहीं आई है। अब देखते हैं कि कब तक क्लैरिफिकेशन आती है, कितने दिन तक छात्रों को प्रताड़ित किया जाता है। और अगर 10 अक्टूबर तक मैं बोल रहा हूं, आप लोग तैयारी करते रहिए। 10 अक्टूबर तक अगर आपका ऑफिशियल नोटिस नहीं आती है तो आप लोग जरूर एक बार सेंटर पे चले जाएं।
और ताकि बाद में फ्यूचर में पछताना ना पड़े आप लोगों को कि काश, क्योंकि कोर्ट कचहरी कभी भी काम नहीं देगा इस सिचुएशन में, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि आयोग के पास ऐसा ही ये सिचुएशन बना दिया गया है कि इसमें कोई भी आधिकारिक तौर पे जिम्मेदार नहीं माना जाएगा कि आप लोग को पेपर ने गलत नोटिस दिया या फिर आयोग ने गलत नोटिस दिया। हर किसी के पास अपना काट है, इसलिए आप बीच में छात्र ही परेशान होंगे। इसलिए मैं बोल रहा हूँ ये लास्ट वीडियो है, जब तक अब तभी मैं इस टॉपिक पे वीडियो बनाऊंगा जब तक कि ऑफिशियल नोटिस नहीं आ जाती। तो आप लोग मन लगा के पढ़ाई कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि अगर मैं नोटिस आता है ऑफिशियल नोटिस उसका मैं वीडियो जरूर अपलोड करूंगा। जैसे ही ये नोटिस अपलोड होती है आधिकारिक तौर पे, चाहे पेपर में चाहे वेबसाइट पे, मैं उसका वीडियो जरूर बनाऊंगा। और अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर किए हुए रहेंगे और बेल आइकन को प्रेस किए हुए रहेंगे तो इसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल तक चला जाएगा और आप लोग तुरंत उसे देख सकते हैं, उस वीडियो को देख सकते हैं और आप आ, राहत का महसूस कर सकते हैं कि क्या वाकई में कैंसिल हुआ है या फिर नहीं हुआ। लेकिन लेकर चलिए ग्यारह अक्टूबर को आपको एग्ज़ाम होगा। दस अक्टूबर तक देख लेते हैं नोटिस आता है या नहीं आता है, आ, सारा कंफर्म कर देंगे आप लोग को। तो इस वीडियो को आप लोग को देखने का, इस वीडियो को देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया। कृपया करके इस वीडियो को अपने दोस्तों में, अपने ग्रुप में ज़रूर शेयर करें, ताकि उन लोगों का भी कुछ जो मानसिक दबाव है वो इस वीडियो को देखने के बाद ज़रूर उनका कम हो, होगा। और इस वीडियो को देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।